नमस्कार दोस्तों कम्मा गणी नवन पढ़ना मैं सांचोरी क्लासेज में मैं PC सांचोरी आपका हार्तिक श्वागत करता हूं अभी नंदन करता हूं दोस्तों RPSC द्वारा जो आयोजित बर्तियां होती है उनसे इत्यास से समंदित जितना सेलेबस है राजस्तान करमचारी चैनायोग दोरा बर्तियों का इत्यास से समंदित जितना सेलेबस है राजस्तान सरकार दोरा जितनी भी बर्तियां चाये वो किसी भी विबाग में हो चाहे वो राजस्तान राज्यपत परिवे निगम द्वारा हो यहां राजस्तान विद्यूत विबाग द्वारा हो जितनी भी बरतियां उन बरतियों का हम सम्मगर राजस्तान का इत्यास पढ़ रहे हैं दोर है राजाओं के साथ साथ हमने जालोर के इतियास के जानने के स्रोत के बरे में जाना कि कौन-कौन से स्रोत है अभी लेकी स्रोत है साहितिक स्रोत है और सिक्कों के मादम से हमने जालोर के इतियास के जानने के कौन-कौन से हमारे पास में वर्तमान सक्से मौजूद है उनक साम sitä सामन सिंग तugene अमारा राजा का राजा सौनग्रा कानड़ अब काका कानड़ या अञी के बार और कानणदेव के पुत्र वीरमदेव का इतियास ज्यावुदिन बननी लिखता है और अमीर खुसरो भी जालोर के सवंगरा चवान कानणदेव की कहान बताता है फ्रिस्टा भी लिखता है मोन अपनेंसी भी लिखता है तो इस प्रकार हमें खूप सारी जानकरियां मिलती है लेकिन हमने एक बताया कि पदम नाम ने कानर देव पर्मन लिखा और वीरम देव संगरारी बात लिखी पुस्ट में हमें संगरा रूप से कानर देव और वीरम देव के इत्यास की जानकारी मिलती है अब हम बता रहे थे के सामन सिंग जो जब बुड़ा हुआ साइस संगरा चोवानों में और इंदोस्तान के बहुत समझदार राजाओं में से एक था सामन सिंग उसने कहा कि हम तो बुड़े हो चलें अब बुड़े वरद लोग कितने तक सासन करेंगे हमें इन जवानों के आतों कमान सौप देनी चाहिए संगरा चोवाना के समराजी की और हमें भगवान की भक्ति में लगना चाहिए मौक्स की प्राप्ति के लिए कहता है कि सामन सिंग ने अपना राजपाट कानर देव को सौप दिया और जब कानर दे राजा था अब हम कानर दे को अलग-अलग दस्टी से पड़ेंगे ते कानर देव का समकालिन जो राजा ता वो दिल्ली पे यहां रही दिल्ली और दिल्ली पे कानर देव के समय राजा था यानि दिल्ली शल्ता नत तो समय यहां का राजा था एक के अलवदीन खिलजी अलवदीन खिलजी का जालोर के किल्ये पर आकरमन का कारण क्या था यानि यह इस सूवरण गिरी पर आकरमन क क्यों कर रहा था और इसी के साथ में इसका इत्यास समप्त होता है अलावदीन खिलजी के यूद के साथ में सुरंगिरी पर आक्रमन का कारण क्या था तो और वीरमदेव का कानदेव और अलावदीन खिलजी के साथ में किस परकार का समझेश्य था वीरमदेव की कहानी जो कान ये रहा कानर दे और उस समय दिल्ली सल्तान पर अलाउदिन खिल जी था हमने इस से पेले पड़ा था नासुरिदीन मेमूर ने युद किया जलालुरिदीन युद किया बल्मन ने किया और उसके बाद में आता अलाउदिन खिल जी और कानर देव के समकालिन कौन था अलाउद दिव के समय अब जब अलवधिन खिल जी शासक बना remember हम स्ट्धी को सकंद्र है सानी मानता था और यह सकंद्र की भांती विस्विप्रेटा बनना चाहता था तो इसमें मैत्वक हंसा थी और अपने समराजी की मैथ्वक कांगसा और समराज्य को अधिक से अधिक गीत लेकर के अपने अदीन करने की बिश्व विजेता बनने की ये मैंतव कंगसा इरक्त था एक तो अलावदिन खिलजी और कनर देव के cents कारण अलावदिन खिलजी की 30 समराज्यवा दिन इत इती Swift दूसरा कि दिल्ली से मालवा दिल्ली से गुजरात दिल्ली से मुल्तान जाने का एक मात्र मारग था और वो सुवरंगिरी सुन्गराथ चुवान उस मारग में एक बीरियर थे एक अवरोधत की बांती कारिया कर रहे थे तीसरा कारण कानड देड वो विक्तिता जो ध्रम के विरुध एक कारियर नहीं करने दे रहा था अलावदिन खिल जी कोcm – तब अलावदिन खिल जी का गुस्सा सुन्गराथ चोनओ पर उतरना समझ में आता है तो इस परकार के जो कारण पे उन कारणों का वर्णन हम कर रहे हैं इस परकार यहां कानड देता और जालोर के किले पर उसमें सामा सिंग ने अपने पुत्र कानड दे को राज स्वाप दिया यहां बाड मेर पढ़ता है बाड मेर मेर में यहां पढ़ता है शिवाना शिवाना श्यवाना उस समय श्यवाना पर राजा था वो था सातल देव शातल देव अब देखो बात यह है कि अलग-अलग इत्यासकार यह लिखते हैं कि बारा सो अंठान में इस्वी में अलाउदीन खिलजी ने गुजरात आकरमन के लिए अपने सेनापतियों को बेजा यह इस परकार यह इंडिया को यह इसे बना दिया जायत यह बारत और यह दिल्लई और इस परकार यह गुजरात जी के लिए जा रहे थे और अलाउदीन खिलजी के सेनापती थे उलूग का और नुसरुत का उलूग का और नुसरुत का उलूग का और नुसरुत का उलूग का उलूग का और नुसरुत का उलूग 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 का उ कानर देने साफ साफ अक्सरों में मना कर दिया कि जो निर्दनों का अप्रण करता है जो गायों को मारता है ब्रामन यानि धरम विरोधी है एसे निर्दनों पर अत्याचार करने वाले वेक्तियों को अक्रांताओं को मैं मेरे समराज्य से किसी भी परकार का रास्ता नहीं दे स सकता अलाउदिन खिल जी को साप साप मना किया कानड़ देने जब कि कानड़ जानता था कि अलाउदिन खिल जी एक अतीम मैत्वाकंग्सी विक्ति है और वो गुजरात पर आकरमन नहें करके जालोर पर भी आकरमन कर सकता है लेकिन कानड़ देने साप साप मना कर दिया फिर भ को लूटा सौमनाथ मंदिर को लूट करके यह जब जालोर की तरफ आगे बढ़ रही थी और वापस दिल्ली आ रही थी तो कहते हैं कि जालोर के आस पास में उलुग का और नुसुरत कां अलओ इन खिल जी की सेना पती ते हैं अलओ इन खिल जी की सेना उलान बटोर जिसकी राज़़नी नहीं है चीन के उत्री बाग में मंगुल लेते हैं उनमंगोला ने कभी मुश्मिमों से पहले बारत पर आक्रमन किया ता मंगुल और मुश्लिम एक नहीं है वो इसलाम दर्म का पालन नहीं करते हैं मंगोल तो प्राचीन जो मंगोल बारत में आकर के बसके थे और चंगेज कांगे साथ में भारत पर आए थे बारत में आए थे चंगेज कांगे आकरमन के समय वो यहां आकर के भारत के होकर के रह गए और वो मंगोल थे जब मुस्लिम भारत में आए तब मंगोलों को मुस्लिमों ने इसलाम सविकार करवाया और बाद में जो मंगोलों ने इसलाम सविकार किया वो नव मुस्लिम कहलाई कहते हैं कि जब सौमनाथ के मंदिर को सिविलिंग को लूट करके ये जब जालोर के आस-पास पहंचे तो नुसरत क्हां और अलूग क्हां के साथ में मंगोलों के बीच में धन को ले करके धन के बंटवारे को ले करके मंगोलों के बीच में विवाद हो गया और उसमें मुमसा उसमें केबरू केबरू आदिते और मंगोलों और नव मुसलिमों और प्राची मुसलिमों के बीच जो विवाद हुआ उस विवाद में उन मंगोलों ने, यानि नव मुस्लिमों ने खुलू का और नुस्रु का को लूट लिया, और जब लूट लिया, और लूट करके कहते हैं कि टेक विक्ति तो हमीर के, मुहमद सा तो हमीर के सर्णों में चला गया, नव मुस्लिम है वो हमीर के सर्णों में चले गया, और उस समय इस इस्तित की सेना सामनात के मंदिर को लूट करके आ रही है और सामनात के मंदिर को लूटा है जेता देवडा को कहा कि आप जाओ और पता लगाओ कि मुस्लिमों की इसलाम जो है और अलवदीन खिलजी की जो सेना है उनकी क्या इस्थिति है तो कहते हैं कि जेता देवडा गया और उसने उलूग खां से मिलकर के पता किया कि वर्तमान क्या इस्तिती है जब वो वापिस आया तब उसने आकर के कानड़ दे को बताया कि अब भी अर्क्रमन करना उच्छित नहीं है लेकिन तुन्तों ने सूसना मिल गई कि नुसरुत कहां और उलूग कहां की सेना जो अलावदिन खिलजी ने बेज़ी थी और सौमनात लूट करके आ रही थी प्राचिन मुस्लिमों और नव मुस्लिमों के बीच में धन के बंड़ार को लेकर के विवाद हो गये और वो सेना अपस में लड़ रही गए तब कानर देव ने अपने सेना पती जेता देवडा को कहा कि अब आकरमन करने का सई समय है कहते हैं कि कानर देव की सेना ने अच्छानक आकरमन किया और अलावदिन खिलजी की सेना समझी नहीं पाई अलाउदीन खिलजी की सेना समझ दी नहीं पाई और कानर देर ने एक गाह पड़ता है जो जालोर के दक्स में पड़ता है सिराना इस सिराना के पास में सौमनाथ के सिवलिंग के मंदिर को जो लूट करके लाये थे उनको पांच मंदिरों में सिविलिंग को लूट करके इस्तापित कराया कानर दे ऐसा का जाता है कि कानर दे परबंद में पदम नाम लिखता है कि पारवती माता जो है कानरदे के राजा के सपने में आई थी और उसने ही नव मुस्लिमों को और मुस्लिमों को लड़वाया था और लड़वाया तब कानरदे को बोला कि अब उच्ची तवसर है और तुम जाओ और सौमनाथ के जो सिविलिंग लूट करके उलुख खां और नुसरुख खां आये हैं उनसे लूट करके ले आओ तब कहते हैं कि कानरदे ने जेता देवडा को लेतरत में सेना बेजी जेता देवडा ने लूट करके सौमनाथ के सिविलिंग के मंदिर को जो उन्होंने तोड़ दिया था जो पांच भागों में बंटा हुआ था उसे पांच मंदिरों में इस्तापित किया और वो कहां करवाया शिराना के आसपास अब कोई कहते हैं कि जब लोड़ती हुई उलुख खां और नुसरुख खां की सेना पर अलवदीन खिलजी की सेना पर जब कानरदे ने आकरमन किया तब अलवदीन खिलजी उस से खिन हो गया और उसकी जो प्रोध है उसका वो कोप बाजन का सिकार कानरदे उन्हा सबविकता के ते हैं कि उसने 5 साल बाद में 3-105 में एन उल मलक मुटनी के नितर तुमें आकरन किया एन उल मुलक मुलतनी एन उल मुलक मुलतनी के नितर तुमें अपने एक सेना पति को बेजा और का कि तुम जाो और आलवदीन खिलजी नहैं एन उल मुलक का अपने मुलतानाई सेनापती को बेज़ा और कहा कि कानर देखो जाकर के सबक सिखा के आओ कहते हैं कि तेरा सो पांच में एन उल मुलक मुलतानी की सेना जालोर के किले को गेरने के लिए आई और जब जालोर के किले की इस्तिती जब कानर देव ने देखी कानर देव ने कहा कि हार तो जाएंगे और इधर एन उल्मुल्क मुलतानी जो उनका मुलतानी सेनापती था अलावदिन खिल जी का वो बड़ा कूटनीती किया था वो बड़ा चालबाज था उसने कानड़ दे को का तेरे को मैं द्ली ले जाओंगा और द्ली अलओदिन के दर्बार में तेरे को समलाद जनक तरीके से बिठाऊंगा तो यह इजट बकसाऊंगा तेरा रेस्पेक्ट होगा और तेरी आन बान और सान में किसी भी परकार के कमी नहीं आएगी कि डिल्ली दरबार ले गया और जब ले गया और जब दिल्ली दरबार ले गया तो कभी कभी क्या होता है कि इंसान को एंकार आई जाता है कितने इरेद विनमरता वड़ा है तो भी एंकार आजाता है और वो विश्विजेता का सपना देख रहा था तो उसने कानर देव की तरफ देख करके का कि हिंदुस्तान का कोई हिंदू ऐसा राजा नहीं है जो इस अलावदिन खिलजी का सामना कर सकें कहते हैं कि कानर देव के आँखों में रख उतर आया और मनी मनो उसका उबाल आया और करोधी तो करके आग बबुला हो गया लेकिन वो अलावदिन खिलजी के दरबार में दिल्ली बैटा था उसके वस्का काम नहीं था कहते हैं कि फिर भी तो उसने अपने को करोध के गूट को पिया और दिल्ली से कहते हैं कि वो वापिस जालोर आ गया तो जालोर आया तो इस बात का सबक सिखाने के लिए अलावदिन खिलजी ने जालोर पर आक्रमन किया लेकिन कुछ इत्यास कारदे से मून और नैंसी है वो कुछ और ही लिखते हैं फरिस्ता जो अलावदिन खिलजी की समराजयवादी निती को मेत्रपन मानता है घ्रदीन खिलजी का सेनाफ़ती एन मुल्क मुल्तानी दिल्ली ले गया मुलतानी जब दिल्ली ले गया कानर देव को ये विश्वास दिलाया कि तेरे आनमा नसान में कोई कमी नहीं आएगी और तेरे को पूरा रेस्पेक्ट देंगे कहते हैं कि कानर देव वाँ चला गया जब कानर देव आ गया और समझोता हो गया तो वीरम देव भी साथ आया जाया करता था और ऐसा कहा जाता है कि पंजू पाय का जैसे मंजू पाय का भी कहते हैं जो एक अच्छा योदा था कुष्टिकार था उसको अलवदीन के दर्बार में जब वीरम देव ने पठगनी दे दी और एक पठगनी एक जटके के साथ में ऐसे उटा करके फेंका कि वो सिर के बल गिरा और पंजू पाय का के प्रान पंगिर उड़ गे इस परकार एक योदाओं को जिसने पूरे मुस्लिम योदाओं को दूल चटा दीती और इस परकार केता है कि जब वीरम देव ने एक जटके में उस साल फेंका तो फिरोजा जरोके से देख रही थी और फिरोजा मन इमन दिल दे बेटी और फिरोजा ने ठान लिया कि शादी करूँगी तो इस से ही करूँगी मोना टनेंड से लिखते हैं कि जब ये बात वीरम देव को पता चली तो वीरम देव ने इस पश्ट मना कर दिया और जब मरने मारने की बात आई तो उसने अपने साथियों को समझाया और अलवदिन खिलजी के पास में ये बात कहुंचाई कि हम जालोर जाते हैं और जालोर जाकर के हम त्यारी करते हैं और फिर बारात लेकर के आते हैं कहते हैं कि वीरम देव यहां आया और कानर देव को बात बताई तो कानर देव वैसे मना करने वाले थे और वीरम देव मना कर चुके थे कहते हैं कि फिरोजा सज़ दज़ करके अपनी साई सेना लेकर के जालोर आई और जालोर आकर के उसने ये बात कानर देव को बताई पणने जिउung तरकडी स्नुन तो पच्छम वोग वाण यानि इस दरती के ऊपर सूर्योतें बुरों की वजा पच्छम में वोग जाएं क्योंकि मेरे मामा जो वाटी है वो मेरे इस्लाम से मुस्लिमों से साधी करने पर रुकडी से साधी करने पर वो लजजित होते हैं क्योंकि ये कुल विरूद साधी होती है तो मामा लादे भाटियां कुल लादे चोवाण और मेरा खुद का कुल चोवाण है वो लज्जा मरता है वो बेशरम हो जाता है और उसकी इज़त मिट्री में मिल जाती है तो तेरे से मैं साधी नहीं कर सकता ऐसा लेटर लिखते हुए करते हैं कि अलाउदिन खिलजी नहीं अलावदिन फिलजी ने फिरोजा की धाय मा के नितवत में एक बड़ी सेना बेजी, कि वीरम देव उस यूद में मारा गया, वीरम देव का सिर कटा हुआ, जो फिरोजा के सामने लाया गया, तो किता है कि सिर भी गूम गया का, तब फिरोजा ने कहा कि मैं जीवन जीवन तेर कहते हैं कि उसने यूमना नदी में कूद करके आत्म अच्छा कर ली, फिरोजा का मकबरा जो जाड़ोर के किले में इस्तित है, ये बात इस बात की पुष्टी भी करता है कि अलावदिन खिलजी ने उस फिरोजा के मकबरे का निर्मान करवा है, जो भी हो, कहते हैं कि राजियवादी की नीति थी, जो भी रहा हो, लेकिन अलावदिन खिलजी ने कानरदेव पर, जालोर की किले पर आक्रमन किया, और उसके क्या हमें परिणाम मिले, इसका वर्णन हम एक-एक करके करते हैं, जब 1305 जिशी में एन उल्मुल्क मुलतानी, अलावदिन खिलजी का सेनापती एन उल्मुल्क मुलतानी, सेना लेकर कि जब जालोर के किले पर आक्रमन किया, तो उससे विफलता हाथ लगी, और वो सपल नहीं होता है, इस बात का पता जब दिल्ली के सुल्तान अलावदिन खिलजी को चला तो वो बाग बबुला उटा और उसने एक भारी सेना ली अलाउदीन खिलजी ने और जालोर के आकरमन की तरफ बड़ा अलाउदीन खिलजी अब जालोर के जो आकरमन का नेतरत्व है वो कमालुदीन गुरुग को सौंपा गया कमालुदीन गुरुग को सौंपा गया अब कमालुदीन गुरुग अलाउदीन खिलजी के साथ में एक बड़ी सेना लेकर के क्योंकि एन उल्मुल्क मलतानी 1305 में जालोर के किले पर विफलता हासिल कर चुका था इसलिए अलाउदीन खिलजी आग बबुला हो उटा और उसने अपनी सेना कमालुदीन गुरुग की नेतरतों में बेजी 1308 में 1308 में जब कमालुदीन गुरुग सेना लेकर के दिल्ली से चला तब उनकी सिफ़ सालारों ने एक सला दी कि आप सिद्धी जालोर पर चड़ाई करोगे तो आपको हार का मुह देखना पड़ेगा आपको हार खानी पड़ेगी तब कहते हैं कि कमालुदीन गुरुग ने 1308 में सोचा कि क्यों ने जालोर की किले पर आक्रम ने करके जालोर के आसपास के सेत्रों को पेले जीता जाए और कमालुदीन गुरुग ने 1308 में सबसे पहले जो आक्रमन किया वो शिवाना पर आक्रमन किया शि शिवाना बाड मेरे में पड़ता है और शिवाना के अंदर एक वरक्स होता है कुमट कुमट अधीक होने के कारण है इसे कुमट का किला कहते हैं कुमट किला कहते हैं और इसे प्रातीन साहितियम है कुमबाना का किला भी कहते हैं कुमबाना का किला भी कहते हैं कुमबाना का कि में यहां पढ़ता मोकल सर मोकल सर की मठियां परसीद है मोकल सर से शिवाना के मध्य है चपन पाडियां है चपन निर्जन पाडियां है इन चपन पाडियों को चपन की पाडियां कहते हैं इन चपन पाडियों को चपन की पाडियां कहते हैं सपन पाडियों में एक पाडि है, उस पाडि का नाम है हल्देश्वर पाडि, हल्देश्वर पाडि, इस हल्देश्वर पाडि पर शिवाना का दुरुप इस्तित है, शिवाना का दुरुग चारों तरफ से काटों से गिरा हुआ है और वन से गिरा हुआ है और एक पहाड़ी पर अलदेश और पहाड़ी पर है पहाड़ी पर इस्तित होने के कारण इसे गिरी दुरुग केता है और चारों तरफ से वनों से गिरे होने के कारण इसे वन कुमबाना का दुरुग और इसे कुमट अधिक होने के कान कुमट का दुरुग भी का जाता है शिवाना का दुरुग है वो जालोर के दुरुग का रख्षक कहलाता है यह जालोर पर आकरम करना है तो पहले शिवाना को जीतना पड़ेगा इसलिए जालोर किले की जालोर के किल कि चाबी का जाता है जब हम राटोड वांस पड़ते हैं मार्वाड के राटोड वांस चाहे वह माल देवो चाहे वह चंद्रसेण हो जब भी उनके उपर आपती आई और विपती आई और वो एक संक्ट से गिर गए तब वह मार्वार से जब तो वो सीधे दोड़ करके काँ आए शिवाना आए और शिवाना आकर के उन्होंने सरण ली इसलिए मारवाड के राजाओं की सरण इस तली कहलाता है संकट इस तली कहलाता है और संकट कालीन राजदानी कहलाता है शिवाना का दुरुग क्योंकि मारवाड के राजाओं ने च काड़ोर के दुरुग की चावी जबालीपुर की चावी सुवरंगर गिरी की चावी सौनगड की चावी सिवाना का दुरुग के लाता है और सिवाना का दुरुग मारवाड के राजाओं की सरण इसली मारवाडा के राजाओं की संकट कालीं सरण इसली का दाता है वो सिवान साईतिय में इसकुमानका के लाबी केते हैं ऐसा का जाता है कि यहां परता मालवा कौन सा बालवा कि में धरापरवा मेरे एसाब से पढ़ारा रहा हूं तो आपको एसा लग रहा होगा कि थी ऐसे अगे बढ़ा Recogn temperature तो एक-एक स्टेप से मैं बता रहा हूं पेले हमने यह बताया कि कानर देव ने और अलवदिन खिलजी के मद्द्ध आक्रमन का कारण क्या था फरिष्टा लिखता है कि फरिष्टा एक फार्सी इत्यासकार है उसने लिखा कि अलवदिन खिलजी एक महत्वकांक्सी और भी कि बीच में उनका जो भी वेरिर आता था और उद्ध आता था पूसरे वह अपने आख का कांटा मानता था पाम का कांटा मानता था और उसे नश्ट कर देता था तो समराज्यवादी निती थी मूर्ण ओननेंसी यह लिखता है कि वह फिरोजा जो अलवदिन खिलजी की स हलो एक किल्ह यो किता है कि बwość आखरमन के लिए कें आखरमन की कि आखरमन का करण रहा है 305 में हमने अभी तक बताया कि दा तर्तर में 305 मा उससने क cookie यह किरेकित पानर देव पास पहुची तो वो तेरा सु आठ में एक बड़ी सेना लेकर कराया और अलवदीन खिल्जी ने जिसको नेतरतों संपा अब गी बार जो 308 में संपा वो कमाल गुरग था कियता है कि कमाल गुरग के नेतरतों में वो सेना लेकर कराया तो उसने सीधा जालोर के किले पर अकम नहीं किया, उसने किया सिवाना पर, और इस सिवाना जो गड़ है, वो अल्देश और पाड़ी पर इस अल्देश और पाड़ी पर जो सिराना दुरग है, ऐसा कहा जाता है कि यहां का परमार राजा था, परमार राजा था भोज, परमार राजा भोज का बेटा था वीर नारा करवायन ने इस के लिए का निर्मान करवाया था और कब कराया दसवी सताब Adventure be ing about jo 322 में नो सोच उवनreciब में नौ सवol। इस्वी में परमाँ राजा मालवा का परमाँ राजाबोज का कभी सासन सिवाना तक भी था तो पर्माराजा बोज के पुत्र वीर नारैन निना 54 इस्वी में सिवाना के दुर्ग का निर्माण कर वाया जब अलाउद इन खिर जडी नहीं सिवाना के दुर्ग पर जब आकूर्मन किया तो यहां का राजा था सातल देव यह शातल देव शातल देव अलावदीन खिर जी शातल देव के बारे में लिखता है कि एक जंगल के बीच में एक जंगल के बीच में एक ब्यानक पाड़ी के मद्य एक काफिर काफिर यानि वो काफिर जो बताता है वो बताता है शातल देव को और वो कहता है कि शिवाना दुर्ग व्यानक जंगलों में इस पहाड़ी दुगर पर काफिक सातल देव शीमुर्ग की बांती रहता है और उसके कई हजार काफिर सरदार पहाड़ी गिदों की बांती उसकी रक्सा करते है यानि वो काफिर है जो काफिर का नाम देता है वो किस में शीम मुरुग यानि अलाउदीन खिल जी सातल देव से खितना भ्यानक डर रहा था कि उसने लिखा कि बैंकर जंगलों के अंदर बैंकर जंगल में एक उची पाड़ी पर एक गड़ उस कहा पहाड़ी पे काफिर शातल देव शी मुरुग की बाती अज़ारों अज़ारों काफीर योदाओं के मद्दे रेता है और वो योदा काफीर योदा गिद्दों की बाती की सी मुरुग यानि शातल देव की रक्सा करते है जो किसी छोटे पक्सी को फटाख से उठा लेता है इससे सिमुरुग बताया और उसके लड़ाकों को जो शातल देव की लड़ाके थे उनको उस अलावदीन खिलजी ने खुद क्या बताया? उसने बताया कि गिदों की बाती उसकी सुरक्षा करते हैं इसका मतलब सातल देव की सेनिक बड़े ब्लानक सासी और वीर थे अलवदीन खिलजी उसकी वीरता का लोवा मानता था और सातल देव का खुद का लोवा मानता था जब 1308 सिवाना पर आक्रमन किया वेरा डाले रखा और उन्हें जीत आसिल नहीं होई अब क्या है अलवदीन खिलजी ने जो सारा लिया वो बहुत ही दोके का सारा लिया और उसने क्या किया कि यहां का एक परमार शामन्त था जो चोवानों का बाद में सामन्त बन गया और वो किलेदार था उसे परमार यां परमार भी कहते है परमार या काटा बावला बावले को परमार भावले को उसने किल्ये का लालच दिया और किल्ये के लालच दे करके इस भावले परमार को अलावदिन खिलजी बोला कि तुझे एक काम करना होगा चारों तरफ से किल्ये को अलावदिन खिलजी ने घेर रखा था सातल देव की सेना अंदर पड़ी हुई थी और किसी भी परकार का बही ये संपर कट गया था कहते हैं कि तब ही इस परमार और पमार भावले को अलवदिन खिल जी ने किले का लालत दिया और देकर कि का कि ये ले ये गाये का रख्त है और तुझे एक काम करना होगा कि जो सिवाना के किले में मामा दे का कुंड है और वो कुंड मामा दे का कुंड ही एक मतर जल का शुरोत था बाड मेर के सिवाना के दुरग में मामा दे का कुंड ही एक मतर जल का शुरोत था उसके अंदर इस बावले ने रक्त मिला दिया जब बावले ने रक्त मिला दिया तो राजपुती शेना प्यास से तड़ हुटी क्योंकि वो गाय का रक्त मिला हुआ पी नहीं सकते थे इसलिए उन्होंने शातल देव ने कहा कि कैसरी आवस्तर धारन करो राजपुती सर्दाओंने ने कैसरी आवस्तर धारन किया और किल्ले के दरवाजे खोल दिये कैसरी आवस्तर धारन किये हुए अलवदिन खिलदी के सबदों में गिदों की भाती योगा मुस्लिम आकरमन करताओं पर तूट पड़े और देखते ही देखते है कि मुस्लिमों के कि दाइट खटे होगे और वो नो दो बार है करने ही वाले ते तब ही शातल देव की पत्नी मेना दे को लगा कि राजबूथ हार सकते हैं और जोर की जवाला जब किल्ले से बार निकली, कहते हैं का अलवदिन खिल जी की बाएं खिल उटी और गाजपुतों का मनोमल डाउन हो गया, इस परकार सातल देव वीरगती को प्राप्त हुआ, मेना दे के नेतों तो महराणियों ने सिवाना के किल्ले में जोर कर लिया, इस जीत लिया, और कमालुदीन गुरुग के जो नेत्रत में हुआ था, इसमें भी अलवदिन खिल जी को बहुती मूख ही खानी पड़ी थी, क्योंकि सातल देव ने, जो सातल देव और सातल देव के जो सैनिक थे, उन्होंने जोदार आकर्मन गिया था, नार खां मलिक और खा खांदा धरा, खांदा धरा भोस, ये दोनूं मारे गए थे, राजपुतों के बल से, अब देखो, अब तट कि अपने क्या च्चुशन पूचा जा सकता है, शिवाना का दुरुग कहां इस्तित है, हल्देश वर पाड़ी पर, सपन की पाड़ियों की एक पाड़ी है, सपन दुरुख के औरोक नाम हैं, ये जालोर के किल्ले की quickly कहलाता है, ये questo के उट från कि सक रहिक कहता है, संकत म राजप्त पर पंधियों की? राम चुना हुए जयनाण व्यास के नेत्रतमें वह जयनाण व्यास उनका जर्म तो पौकरन में गई और उनकी करम इस्तली जोध कुर रहा था उनको अंग्रेजों ने कैद करके जो रखा था वह शिवाना के दुरग में रखा था उसे सेरे राजस्तान का जाता है लोक-नायक जैनान व्यास को सेरे राजस्तान का जाता है सेरे राजस्तान को आया हुआ कि उसने का रखा गया सिवाना के दुर्ग में रखा गया सिवाना के दुर्ग पे आकरमन किस ने किया कमालुदिन गुर्ग ने किया कब किया 1308 में किया जालोर के किले पर परतम आक्रमन कब हुआ तेरा सुपांत में हुआ किस ने किया अनुल मुल्क मुल्तानी ने किया जालोर के किले से पहले जब गुजरात पर आक्रमन किया तब अलाउदिन खिल जी के सेनापतियों के क्या नाम थे उलूग खां और नुसरत खां इस परकार उ तूटे हुए सौमनाथ के सिवलिंग को जेता देवडा के नेतरतों में कानर देव ने कहां इस्तापित करवाया तो शिराना एक गाम है जिसे जालोर के पास में है और जिसे शिवाना भी कहते हैं एक जालोर शिवाना शिराना गाम पढ़ता है जिसे सराना भी कहते हैं सराना पत्तापीत करवाया तो यह कि सुन पूचे जाते हैं कि जो कि सातल देव है उसकी पत्नी का क्या नाम था मेना देता % अथा dice मेना धे के नहीं सीवाना की किले में सिवाना की किले का निर्मान कस ने करवाई है खूब रहर पूचा गया वीर्नाराएंड ने करवाया वीर्नायंड पर्मार ने कराया जो राजा भोज का पत्र था कब कराया दस्वी शताब दिम्हें यानु नव सो चोवने इसमी में कुमभाना कुमट इसका दूसरा नाम है और शिवाना के दुरुग है उसमें इस्तित कुंड का नाम क्या है यह मामा दे का कुंड के लाता है यह पूचा गया क्योशन है इसके अलावा जो क्योशन पूचा जाता है आप इस्तित सोट ले सकते हैं शिवाना के दुरुग को गिरी दुरुग और वन दुरुग भी कहते हैं यह पूचा हुआ क्योशन है नार खाम मलिक और खांदारा बोज कब मारे गए यह शिवाना के दुरुग पर अकमन के समय मारे गए यह पूचा हुआ क्योशन है एक पूछा हुए क्यूशन है कि शिवाना का जो दुरग है जालोर के पास में जो सौम देव से लुटी हुए सौम देव का सिविलिंग था वो सराना गाउं में इस्ताफित किया और ये है सिवाना वो सराना में इस सिराना भी कहता है जालोर के पास वाले गांगों को सिराना भी कहता है जब कि यह सिवाना गड़ है एक चूसन ये भी पूछा गया है कि जो जब अलाउदीन खिलजी ने कमालुदीन गुरग के निर्तर में सिवाना को जीत लिया तब इसका नाम क्या रखा तब इसका नाम रखा खेराबाद क्य जलालाबाद रखा और एक ये भी पूछा जाता है कि मेवाड का नाम उस समय क्या रखा तो मेवाड का नाम क्या रखा खिजराबाद रखा अपने पुत्र के नाम पे तो ये क्यूसन पूछे जाते हैं क्या रखा खिजराबाद मेवाड का नाम खिजराबाद रखा अब देखों जालोर के कुझी कैलाने वाले शिवाना को जीतने के बाद अलाउदिन खिलल जी ने जालोर पर आक्रमन किया और जालोर पर आक्रमन जब किया तब किस प्रकार जेतल देव ने जो और किया उसके बारे में पढ़ते हैं जब शिवाना दुरुप पर अलोधिन खिलजी ने आक्रमन किया तब एक तो जो कानर देव है वो मोजमस्ती में लगा रहा कानर देव ऐसे ऐसे आयोजन करता था केते हैं कि एक नटनी थी और उस नटनी का नाम था सिंगारी नटनी शिंगारी नटनी बड़ी सोकीन थी रहा है एक ब्यूटिफुल लेडी थी और वो उनकी करतब पूरे जालोर नई मारवाड में परसिते शिंगारी को बेटे बेटे ऐसे सुंद्रिय की बात निकली तो कानर देव ने अंसी मजाग में कहे दिया कि एक पाड़ से दूसरे पाड़ तक है यानि किल्ले से सामने ज गोरक नाथ जी के जालंदर नाथ जी गोरक नाथ जी उनके मंदिर है जालंदर नाथ जी वहां के देवता हुए है जो नाथ संप्रदाए के है और कालांतर में मारवाड के मान सिंग ने कहते हैं कि जालंदर नाथ के नाथ संप्रदाए में आयस्त देव के वो चेले और करते थे, तो वो नात, उन नातों का एक जाल अंदर नात का मंदिर है, जिस सस्रे मंदिर कहते हैं, बो उंची पाड़ी है, कानर देव है, उस संगरी को ऐसे चुनोती दी कि एक पाड़ी से दूसरी पाड़ी के मद्दे बंदी हुई रस्ति है他 है, यह तो इन पाड़ी को पा नट आज भी जो जाड़ोर के किले पे पानी नहीं पीते हैं तो इस परकार की खेला आयोजन करना जब सातल देव पर आक्रमन किया तो कानर देव चुप चाप देखता रहा एक कानर देव के हारत का कारण ये भी था और कानर देव अपने इस्तानिय जनता से जैसे नट उनके कोसल करतब दिखाने में बहुत बड़ी होशार थी उनकी दुस्मनी भी मोल ले ली जैसा भी है कानर देव अब तैरा सो आठ जीतने के बाद में कहते हैं कि अलावदिन की सेना जालोर के किले की तरफ आगे बड़ी जालोर के किले की तरफ ये जब बड़ी तब उसने पेले बाद मेर को जीता बाद मेर के सेर में आग लगा दी फिर इसने जालोर के सांचोर को जीता जालोर के सांचोर को जीता और जालोर के सांचोर को जीतके जब ये आगे बड़ी तब कहते हैं कि और ये जो आगे बड़ी वो मलिक नाइब के नेतरतों में मलिक नाइब के नेतरत फ़िया से में है इसे महोड्री माता उसका पैट बना होने के कारणों से महोड्री माता कहते हैं सम από गें उस महोड्रान से आगे हम जाते हैं तो एक है तर गाउँगाँ गौन की जो पते उस तो बाठना पॉल पबार्ड के फकाहने और फक्ताना घंडान फक्ताई जोज़तपूर्य और बाठनागाम यानव्टर्सक्डा組र्ण मेर्थरास्ट्ट दानसा मल्क नाइब की स़यना को बुरी तरह पीता नागौर मेर्टथरा मेरता की तरफ भागा मेरता के पास में एक गांपड़ता मलकाना मलकाना के यूद में मलीक नाइब हार गया मलीक नाइब मलकाना के यूद में हार गया और मलीक नाइब जब मलकाना के यूद में हार गया तब मलीक नाइब के साथ में एक सेना पती था समसकां समसकां और उसकी पतनी को गिर्बतार कर लिया कानर देव की सेना ने कानर देव की सेना ने संसका और उसकी पतनी को गिर्बतार कर लिया और मलिक नाइब बाग करके मेड़ता की तरफ चला गया और इस कानर देव की सेना का जो नेतर को किया वो किया वीरम देव और कानर देव का भाईता एक मा माल देव यह माल डेव इत्यास में मुझ्छाला मादेव के नाम से प्रशिदू हुआ, मुझ्च है रखता ता लंुभी- Lंुझ मक्लणा माल डेव का भाई माल डेव और वीरम डेव ने जोरदार मलीक नाईव की सेना पर अक्रमण किया, और मेरता के मलकाना युद में आर का सामना करना पड़ा मलिक नाइब को ये बात अलाउदिन खिलजी के पास में पहुंची अलाउदिन खिलजी ने जिस परकार सातल देव पर सिमाना के दुरुग पर कमालुदीन गुरुग को नित्त तो संपा ऐसे वापिस पुने 1311 के अंदर कब 1311 के अंदर जालोर के किले का नित्त तो संपा और कमालुदीन गुरुग और अलाउदिन खिलजी खुद एक बड़ी सेना लेकर के जालोर आए और जालोर आकर के उसने पड़ाव डाला कई दिनों तक उसने किले को गेरा रखा फिर भी कहते हैं कि कोई किसी भी परकार की जब उन्हें स संगरारी बात साहिती में पदमना बारा वर्सों का एक गेरा बताते हैं कि बारा वर्सों तक गेरा डाला रहा लेकिन ऐसा कही गेरा संबव नहीं हैं कहते हैं कि लंबे समय तक पांच से से महिने तक जब गेरा डाले रहा तो अंदर अन जल की कमी हो गई और इधर जब कच्ची बना करके उपर से गोबर से लेवब करके उपर चुना कर दिया गया ताकि जालोर के किले का प्रकोटा बहुत लंबा और उचा है ताकि दूसरी विदेशी सेना को ये पता नहीं चला है कि कहां कच्चा है किता हैं कि एक का एसा ही दुया सरदार था बिका को यह जीत जाऊंगा तो तुझे जालोर की सोम दूगा जालोर का किल्यदार बना दूगा जालोर पूरा तेरे अंडर में रहेगा धिया सर्दार लालच में आ गया लोब में आ गया और उसने अलाउदिन खिल जी को कहा कि जब तुम दिल्ली से चलेते तब काnyaर दिव ने यहां कोई कच्छी दिवार रह गई थि उसे कच्ची बनाया गया तो अलावदीन खेंजी ने पूछा कर पता कैसे लगाया उन्हों ने कहा के राई है उसको इक्ता किया जाए और किले की दिवार पर सढ़का जाए और उपर जल सढ़क दिया जाए राई रातो रात उग जाती है कि पूरे सेर में डिंडोरा पेट द तो कई लेट पहुंचे उन्होंने कहा कि राई ले लो राई ले लो तो उन्होंने कहा कि राई के बावतो राते गए क्योंकि रात कोई शिड़कने के लिए काम में लेना था तो दिन को टिंडोरा पिटा गया और रात को शिड़की गई कोई दूसरे दिन लेके आया तो की दिवार को तोड़ दिया और इस परकार जब सेना अंदर पहुंची ये बात भईया सरदार भीका ने अपनी पतनी को बताया और फतनी ने फटाक से जाके कानड़ देव को बताया तब थर लुए ऊचुकिती केते हैं कि खिलजी की सेना तलावदिन खिलजी की सेना परकोटे के अंदर आ चुकी थी किले में प्रवेस कर चुकी थी और राजपुती सरदारों ने कैसरिया वस्तर दारण किया और कानर देव की पतनीती जेतल देव जेतल देव के नेतरता में अगनी संसकार हुआ यहां का जोर हुआ और साका हुआ इस परकार राजपुती इस्तरियों ने अगनी में प्रवेस किया और राजपुती सरदारों ने कैसरिया वस्तर दारण करके अलावदिन खिलजी की सेना पर तूट पड़े और उने उनके दा अधिकार वगया अलावदीन खिल जी ने वहाँ एक मजजीद बनाई और जालोर का नाम जलालाबाद कर दिया जालोर का नाम जलालाबाद कर दिया और जलालाबाद करके कहते हैं कि कानर देव का कोई भी परिवार का सदिश्य किसी भी परकार से जीवित नहीं बता एक कानर देव का भाई बसा था माल देव और उसमेक, माल देव ने अलावदीन खिलजी की अदिनता सुविकार कर ली, तब अलावदीन खिलजी ने जालोर से अटा करके, खिजर खां की जगे, मेवार के खिजर खां की जगे, ये मेवार था, और मेवार का नाम उसने अलावदीन खिलजी ने खिजराबाद कर दिया थ चितोड का नाम क्या किया खिजराबाद जालोर का नाम क्या किया जलालाबाद जालोर का नाम जलालाबाद किया और सिवाना का नाम उसने क्या किया खेराबाद कर दिया खेराबाद इस परकार खेराबाद जलालाबाद खिजराबाद और इस खिजराबाद की खिजराबाद का जो सासन उस समें अलाउदिन खिलजी का बेटा खिजर कहां चला रहा था खिजर कहां की जगे किसको सौपा गया चितोड का किला माल देव को सौपा गया और माल देव इतियास के अंदर मुझसला माद देव के नाम से प्रसीदूआ बड़ी मुझ्छाएं रखता था और ये कानरदेव का भाई था, किसका भाई था, कानरदेव का भाई था, अब कहते हैं कि जब जलालाबाद कर दिया, तब उसने अलाउदीन खिल जी ने एक मजजिद बनाई, और इसे अलाउदीन मजजिद का जाता है, अलाउदीन खिल जी की मजजिद है, अलाउदीन मजज तौप मस्जिद भी का जाने लगा इसको तौप मस्जिद भी का जाने लगा यह जो तौप मस्जिद है यह अलाउदिन की मस्जिद है जालोर के किले में अस्तित है मलिक सा का उर्ष भी जालोर के किले में लगता है जालोर के किले में अलाउदिन खिजी की मस्जिद के वारे म पूछा गया, तोफ मस्जीद कहा इस्तित है, जालौर के किल्ले में इस्तित है, इसी अलाउधीन मस्जीद गई तोफ मस्जीद कहते हैं, देखो, राजस्तान में सबसे पुरानी जो मद्दिर है, सरस्वतीstarök मंदिर को तोड़ कर गए, जो हजमेर में इस्तित है, उसकी जग कि पट्पवुदिन एबग ने 1194 में वाह एक अड़ाइ दिन की मजजीद बनाई उस सर्षति कंटापरन मंदिर को तोड़ करके वो राधास्तान की पेहली मजजीद है और राधास्तान की दूसरी मजजीद है वो तोप मजजीद है यह अलाव दिन-की मज시면 यह रादस्तान की दूसरी मस्जड थे और इकप बढ़ी !! 1311 में ! 1311 में ही जालोर के किल्ले पर राज किस्ता पित हुआ था जालोर पर इकप हुआ 3910 में । इस परकार तो मस्जड का निरमां्ट करवाया ET कानरदेव की पतणी जिसने किया जेतल देव नाम था जेतल देव। इस परकार जाड़ोर पर अधिकार हो गया अलाउदिन खिलजी का क्या पूचे जाते हैं कि गुजरात पर अकरमण करने वाले अलाउदिन खिलजी के सेनापतियों के क्या नाम थे उलुक खांते दूसरे का नाम क्या था नुसरत कहा था नुसरत कहा था कानड़ देव ने सौमनाथ से जब लोटती हुई अलाउदिन खिल जी की सेना आ रही थी तब किस अपने सेनापती को अलाउदिन खिल जी की सेना का जाईजा लेने के लिए वेजा वो ता जेता देवडा कौन ता जेता देवडा जेता देवडा शिवाना के दुरुग का प्राचीन नाम क्या है कुम्बाना का दुरुग कुमट दुरुग शिवाना के दुरुग को क्या का जाता है जालोर के किले की चाबी जालोर के किले की चाबी जालोर के किले की कुँजी और क्या का जाता है मारवाड के राजाओं की सरण इस्तली संकट इस्तली ये का जाता है लोगना एक सेरे राजस्तान जरना इन्वास को यामबंदी बना करके रखा था शिवाना के दुरग की अंदर है जो कुंडिस्ता पिता जिसमें मामा दे उसमें गोरक्त मिलाया गया वो मामा दे था किसने मिलाया परमार या पमार परमार या पमार बावला था उसने मिलाया जालोर के किले पे जो पोल बताई वो किसने बताई वो दिया सर्दार बीका ने बताई और बीका की पतनी ने उनका सिरकार दिया कानर देव की पतनी जिसने जोर किया और जालोर का साका किया तेरा सो गियारा में क्या नाम था जेतल देव और सातल देव जो कमालोदीन गुरुग के नेतरतम अलाउदीन खिलजी ने जब सिवाना पर आक्रमन किया तब मेनादे ने जोर किया, मेनादे के नेतरत में जोर हुआ, एक क्यूसर ने ये भी पूचा जाता है, कि जब सिवाना के दुरग पर अलावदीन खिलजी ने अक्रमन किया, तब सिवाना के दुरग के आयोए पत्रों से, अलावदीन खिलजी के किन सेनापतियों की मोत हो नारका मलिक और दूसरा था खंडा दरा भोज इनकी मर्तियों हो गई थी खंडा दरा भोज की दूसरा क्यूसरे ये भी पूचा जाता है कि जब मलिक नायब के नेतरतों में जालोर के दुरुग पर आकरमन किया गया तब अलावदीन खिलजी के किस सेनापति को गिरपतार किय गया था और उसकी पनी प्हुरुचा जाता है कि मलकाना काि युदक नायब मलिक अलवदीन खिलजी के सेनापति था पिसके विरम देव के मंदेव का का चाचा माल देव इन्होंने नाइब मलिक के साथ किया था और नाइब मलिक हार के मलका नासिफ मेड़ता के तरफ भाग गया था फिर कमाल अदिन गुर्ग 1311 मालाउदिन खिल जी के साथ में बड़ी सेना लेकर के आया वीरम देव से प्रेम करने वाली राज कुमारी सहजादी जो अलाउ वीडियों पर नए हो तो सब्क्राइब जरू करें और यह दी मेरे पढ़ाने का तरीका आपको रास आया है आपको पसंद आया है और आपके हर्दे में एक पैट में जमा रहा है तो आप इसे लाइक भी कीजिए और मेरे वीडियो को शेर भी कीजिए जय इन जय भार्ग